नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपका स्वागत है Kuchaman Online Classes के डिजिटल प्लेटफॉर्म। आज के क्वेश्चन महत्वपूर्ण पशु परिचर के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें तो उसमें रहने वाले। फटाफट आइए जानते हैं जो महत्वपूर्ण प्रश्न है, फटाफट स्पीडली क्वेश्चन रहेंगे। देखो इसमें भेड़ की सबसे ऊंची नस्ल कौन सी है? भेड़ की सबसे ऊंची नस्ल यानी ऊंचाई में सबसे, वैसे बात करें तो लंबी नस्ल है तो कौन सी है? जैसलमेरी। ऑप्शन सी राइट हो जाएगा। निम्न में से कृमिनाशक है, कृमिनाशक कौन सा निम्न में से? कृमि जो रोग होता है उसको नाश करने वाला, ए ऑप्शन सी हो जाएगा फिनोविक्स। दूध का हल्का नीला होना दर्शाता है, हल्का हल्का नीला रंग होता है अगर दूध का तो कैसा होता है? पानी की मिलावट होना। दूध में वसा ज्ञात करते समय दूध की मात्रा लेते हैं। वसा जब ज्ञात की जाती है तो दूध कितनी मात्रा में लिया जाता है? तो दस पॉइंट पचहत्तर मिलीलीटर इसमें लिया जाता है। निम्न में से पशुओं के आंतरिक कृमि है, आंतरिक कृमि कौन से? तो याद रखना फीता कृमि और एस्केरिस दोनों है इसमें, तो सी ऑप्शन क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा। एक विशेष बात आपके लिए, पशु परिचर अपना स्कोर जांचे, दस टेस्ट मात्र बीस रुपए में, यानी एक टेस्ट आपको दो रुपए में मिल रहा है। बहुत जबरदस्त, बहुत कम रेट, बहुत कम नाम मात्र की फीस में आपको मिल रहा है। तो आपने जो तैयारी की है उस तैयारी को आप जांच सकते हो, परख सकते हो। आपके लिए शानदार और बेहतरीन मौका ये रहने वाला है। तो आप अभी ज्वाइन करें, आप अभी ये डाउनलोड करें Kuchaman Online Classes के नाम से एप्लीकेशन, और ये टेस्ट सीरीज आप ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आपने मान लो कोई कोर्स नहीं लिया है तो पशु परिचर क्रैश कोर्स मात्र नाइन्टी नाइन रुपीज में अवेलेबल है। ऐप पर जाओगे तो बहुत सस्ते में आप डाउनलोड करके एक बार फटाफट क्रैश कोर्स रिवाइज कर सकते हो। ठीक है, आइए देखते हैं नेक्स्ट। दूध का रंग सफेद होने का कारण क्या है? किस कारण से सफेद, सफेद होता है? तो वो केसिन के कारण सफेद होता है। बी ऑप्शन सी हो जाएगा। पशुओं के आंतरिक कृमियों को मारना, जो कीड़े होते हैं पेट के, उनको मारना क्या कहलाता है? डीवार्मिंग कहलाता है। ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। मुर्गों में बधियाकरण को क्या कहते हैं? बधियाकरण जो मुर्गों में किया जाता है उसको क्या कहा जाता है? केपोनाइजेशन कहा जाता है। तो ऑप्शन तो ए इसमें क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा। बधियाकरण इसमें कहा जाता है। पशुओं में कौन सी बीमारी जीवाणु जनित नहीं है? इसमें से आपको कौन सी बीमारी है जो जीवाणु जनित नहीं है? इसमें देखो ब्लैक क्वार्टर है, एंथ्रेक्स है, रिंडर पेस्ट। रिंडर पेस्ट जो बीमारी होती है वो जीवाणु जनित नहीं होती है, एक प्रकार से संक्रामक रोग है ये।
नेक्स्ट देखो, उच्च गुणवत्ता का खोआ बनाने के लिए किसका दूध अच्छा माना जाता है? उच्च गुणवत्ता का जो खोआ बनाने के लिए सबसे उपयुक्त दूध माना जाता है वो है भैंस का दूध। तो बी ऑप्शन क्या हो जाएगा इसमें? राइट होगा। वीर्य में शुक्राणुओं की संख्या एवं गतिशीलता का परीक्षण किया जाता है किस माध्यम से? तो बीबीसी ब्रोमोथाइल ब्लू केस्टालेज के माध्यम से किया जाता है। ए ऑप्शन राइट हो जाएगा। गोवंश पशुओं में वीर्य के सेचन के लिए कौन सी विधि काम में लेते हैं? वीर्य सेचन के लिए कौन सी विधि काम में लेते हैं? तो रेक्टो वेजाइनल विधि काम में ली जाती है। ए ऑप्शन क्या हो जाएगा इसमें? राइट होगा। नेक्स्ट देखो, दूध में खनिज पदार्थ होते हैं। दूध में जो खनिज पदार्थ है वो एक परसेंट से भी क्या होते हैं? कम होते हैं। कृत्रिम गर्भाधान में काम के लिए जाने जाने वाले वीर्य को कितने तापमान पर परिरक्षित किया जाता है? कृत्रिम गर्भाधान गर्भाधान जो होता है, डॉक्टर वगैरह जो इंजेक्शन से मान लो इंजेक्शन लगाते हैं, उसमें जो मान लो तापमान होता है वीर्य को रखने के लिए वो कितना होता है? तो तापमान होता है एक सौ छियानवे डिग्री सेल्सियस, वो भी किसमें? माइनस में होता है, ध्यान रखना। तो ए ऑप्शन क्या हो जाएगा? सही हो जाएगा। कृत्रिम गर्भाधान में काम के लिए जाने वाले वीर्य में शुक्राणुओं की गतिशीलता प्रतिशत होना चाहिए। कम से कम कितनी परसेंट गतिशीलता होनी चाहिए? चालीस प्रतिशत कम से कम गतिशीलता होनी चाहिए। एक वयस्क गाय के लिए खुला स्थान होना चाहिए। एक वयस्क जो गाय होती है उसके लिए एक सिंपल क्वेश्चन है, कम से कम कितना एरिया है उसके लिए खुला होना चाहिए? तो 80 से 100 वर्ग फीट जगह है वो गाय के लिए होने उपयुक्त रहती है। ऊंट के लिए आवास में कुल स्थान होना चाहिए। ऊंट जहां रहता है उसके आवास में कुल जगह होनी चाहिए सत्तर से 80 वर्ग फीट आवास के लिए उपयुक्त रहती है। मुर्गियों की गहरी बिछावन विधि में 100 मुर्गियों के लिए आवास का आकार रखा जाता है। आवास का आकार क्या रखा जाता है? तो 20 15 10, यानी जो ये मानो कि हम बात करें तो 20 इंटू पंद्रह इंटू दस भाग जो वर्ग जगह है उसमें रखा जा सकता है। अंडे देने वाली हजार मुर्गियों के लिए कितनी भूमि की आवश्यकता होती है? अंडे देने वाले हजार मुर्गियों के लिए कितनी भूमि की आवश्यकता होती है? कम से कम 0.25 एकड़ जमीन आवश्यक होती है। ये वह अवस्था है जिसमें पशु मद के लक्षण स्पष्ट रूप से प्रदर्शित नहीं होते। यानी पशु जब बोलता है तो स्पष्ट रूप से उसमें लक्षण नहीं आते हैं, तो उसको हम क्या बोलते हैं? मदकाल है, मद चक्र है, सूखा काल, उसको बोला जाता है साइलेंट हिट। यानी कुछ है जिसमें हम अनुमान लगा सकते हैं, जैसे पशु बार बार पीछे मुड़कर देख रहा है, इसका मतलब वो क्या है? हिट में है, यानी मान लो कि ऐसी स्थिति में उसको कहा जाता है साइलेंट हिट।
फिनोविक्स की मात्रा बकरियों को दी जाती है। फिनोविक्स की बात मात्रा है बकरियों को 15 से 30 ग्राम तक दी जाती है। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? ए राइट हो जाएगा। गाय भैंस को पेट की सफ़ाई के लिए M G S O four की जो मात्रा है वो कितनी देते हैं गाय भैंस के लिए? 250 से लेकर 400 एम एल तक ये मात्रा दी जाती है। नेक्स्ट देखो, तिकोना शरीर भैंस की किस नस्ल का होता है? तिकोना तीन कोण यानी त्रिकोणीय आकार लगभग दिखाई देता है। तो भैंस की जो भदावरी नस्ल होती है उसका शरीर कैसे होता है? तिकोना लगभग शरीर होता है। पिछली टांगों पर लंबे घने बालों का गुच्छा बकरी की किस नस्ल की विशेषता है? पिछली टांगों पर जो इसको बोलते हैं पांचवाड़ बोला जाता है अपनी भाषा में, वो जो जमुना परी जो बकरी होती है ना उसमें ये विशेषता पाई जाती है। पस्तूरीकरण की सतत विधि में दूध को कितने समय तक गर्म करते हैं? पस्तूरीकरण पाश्चाकृत पाश्चात्यकृत करते हैं ना उसको कितने सतत विधि में कितने समय तक दूध को गर्म करते हैं? तो पंद्रह सेकंड के लिए गर्म किया जाता है तो उसको पाश्चात्यकृत पास पाश्चीकृत दूध कहा जाता है, दुग्ध कहा जाता है। कानपत्ती नुमा गाय की किस नस्ल की मुख्य विशेषता है? कान पत्ती नुमा गाय यानी कान लंबे होते हैं जिसके, तो कौन सी गाय होती है? जो गिर नस्ल की गाय होती है उसके कान, सी ऑप्शन सही हो जाएगा। शहरी बकरी से प्रसिद्ध बकरी की नस्ल है, शहरी बकरी कहा जाता है बर्बरी नस्ल की बकरी को, ठीक है। मुर्गी की सर्वाधिक संख्या वाला जिला यानी सबसे ज्यादा मुर्गियाँ कहाँ होती है? तो सबसे ज्यादा मुर्गियों वाला सर्वाधिक संख्या वाला जिला वो है अजमेर। बीमार पशु को झुंड से अलग करना क्या कहलाता है? तो कहा जाता है कलिंग। क्या कहते हैं उसको? कलिंग कहा जाता है। नेक्स्ट देखो इसमें दूध में सर्वाधिक योगदान किस पशु का है? सबसे ज्यादा दूध में योगदान है गाय का। नेक्स्ट देखो, एक युग्मनज में पाए जाने वाले केंद्रकों की संख्या होती है। एक युग्मज युग्मनज होता है उसमें एक ही केंद्रक होती है, होता है। अंड प्रजक जंतु कौन से है? अंड प्रजक जंतु है, ध्यान रखना, मेंढक भी होता है, छिपकली भी होता है और मुर्गी भी होता है। तो इसमें क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट देखो इसमें जरायुज जंतु कौन से है? गाय, कुत्ता, बिल्ली या उपयोग सभी। तो जो जरायुज जंतु है वो सारी ये गाय, कुत्ता, बिल्ली तीनों ही है। काला हिरण निम्नलिखित में से किस श्रेणी के जीवों का है? काला हिरण कौन से जीवों का है? तो याद रखना विलुप्त दुर्लभ स्थानिक प्रजाति, तो लुप्त प्रजातियों में आता है कौन सा? काला हिरण जो।
आता है। नेक्स्ट देखो, उन्नीस सौ बावन में भारत निम्न में से किस प्रजाति को विलुप्त घोषित कर चुका है? उन्नीस सौ बावन में कौन सी प्रजाति है जिसको भारत है विलुप्त घोषित कर चुका है? तो याद रखना इसमें तेंदुआ, गंगा नदी, डॉल्फिन, काला हिरण, एशियाई चीता, एशियाई यानी इसमें यह पूछा है कि लुप्त किसको घोषित कर, विलुप्त किसको घोषित कर चुका है। ये मान लो कि डॉल्फिन है विलुप्त की स्थिति में, लेकिन अभी विलुप्त नहीं है। वन एवं बंजर भूमि को सरकार व्यक्तियों और समुदायों के स्वामित्व में होते हैं, उन्हें क्या कहते हैं? उन्हें कहा जाता है अवर्गीकृत वन। क्या कहते हैं? अवर्गीकृत वन। चिपको आंदोलन का उद्देश्य क्या था? चिपको आंदोलन का उद्देश्य था वन संरक्षण, यानी वनों का ज्यादा से ज्यादा संरक्षण करना। भारत में वनस्पतियों की कितनी प्रजातियां पाई जाती है? तो भारत में लगभग वनस्पतियों की प्रजातियां पाई जाती है सैंतालीस हजार के लगभग, ठीक है। सांस छोड़ते समय छाती गुहा का आकार कम हो जाता है। जब सांस छोड़ते हैं तो जो छाती गुहा है उसका आकार क्या हो जाता है? कम हो जाता है और भरते समय बढ़ जाता है। भारी व्यायाम के दौरान हमारे पैरों में जमा होने के कारण दाद हो जाता है। किसके कारण? तो जो लैक्टिक एसिड होता है ना वो जमा होता है और उसके कारण दाद हो जाते हैं। औपनिवेशिक सरकार ने अपराधी जनजाति अधिनियम कब पारित किया था? तो औपनिवेशिक सरकार द्वारा यानी अंग्रेजों द्वारा सन अठारह सौ इकहत्तर में ये पारित किया गया था। याद रखना पशु परिचर क्रैश कोर्स है, मात्र ढाई सौ घंटों में अगर आप करना चाहते हो कंप्लीट क्रैश कोर्स को तो आप आज ही ज्वाइन करें Kuchaman Online Classes ऐप और तुरंत क्रैश कोर्स को आप क्या कर लें, ज्वाइन कर लें। मात्र ढाई सौ घंटे अगर आप मान लो कि लगातार इसको एक बार वापस रिवाइज भी करना चाहते हो तो क्रैश कोर्स को आप जरूर ज्वाइन करें, नहीं तो आप टेस्ट सीरीज भी ज्वाइन कर सकते हैं। निम्न में से कौन सी बात चरवाहों के जीवन पर नाटकीय प्रभाव नहीं डालती? कौन सी प्रभाव नहीं डालती? तो विकासशील रोपड़ खेती है वो नाटकीय प्रभाव नहीं डालती, ठीक है। वरिष्ठ जन का मासाई समुदाय में क्या कार्य था? वरिष्ठ जन है उसका मासाई समुदाय में क्या कार्य था? तो विचार विमर्श करने का काम इनका हुआ करता था, ठीक है। दुनिया की आधी से अधिक चरवाहा आबादी कहाँ रहती है? आधी से अधिक चरवाहा जो आबादी या जनसंख्या है वो अफ्रीका में निवास करती है। नेक्स्ट देखो, किन किसानों ने धनगरों का स्वागत किया? कौन से किसानों ने किया? तो कोंकणी जो किसान है, कोंकण तट वाले, उन किसानों ने धनगरों का क्या किया था? स्वागत किया। ये 45 क्वेश्चन है पशु परिचर के लिए विशेष तौर पे आपके लिए जो अपडेट है, तो आप इसी प्रकार बने रहिए, मस्त और जबरदस्त तरीके से आप तैयारी करते रहिए। जो तैयारी कर रहे हैं उनके लिए हमारी तरफ से हमेशा बेस्ट विशेष रहेगा और बहुत जल्द आपके लिए जितने क्वेश्चन लाए जा रहे हैं बहुत आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग है, आप रेगुलर ज्वाइन करें। अभी आज की क्लास कैसी रही कमेंट करके जरूर बताएं। आज के लिए जय हिंद, नमस्कार साथियों।